नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिना भुने आप बनाए बैंगन आलू का भरता। मतलब समझ लीजिए आपने कुकर लिया, सभी चीज़ों को आपने पकाकर बस समझ लीजिए ना, आप ये सिर्फ छः से सात मिनट में ये भरता बना सकते हैं और ये इतना मज़ेदार लगता है ना रोटी पराठे के साथ। बस आपने सोचा और बना लिया। और इतनी सर्दी है ना तो काम भी थोड़ा सा नहीं होता है, तो आप ये वाली सब्ज़ी बना लीजिए, घर पर सब खाना पसंद भी करेंगे। गैस को ऑन करके प्रेशर कुकर रख दें और इसके अंदर आपको डाल देना है बैंगन। मैंने दो मीडियम साइज़ के बैंगन लिए थे, दो से तीन, इसे मैंने काट लिया था। इसी के साथ तीन से चार आलू, दो से तीन टमाटर, छः से सात लहसुन की कलियों को बारीक काट कर डाल दिया और दो हरी मिर्ची। बस सभी चीज़ों को डालकर अच्छे से मिक्स कर ले और इसे ढककर दो से तीन विसल, दो से तीन विसल यानी कि दो से तीन सीटी आने तक पका ले। जैसे ही पक जाए, पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए, उसके बाद ही ढक्कन को खोले। देखिए सारी सब्जियाँ अच्छे से पक गई है। इस तरह से हो जाए तो अब इन कुकर में ही आपको इसे मैश कर लेना है। अभी गैस बंद ही है, जब पक गया था ना तुरंत ही मैंने सीटी लग गई थी तभी मैंने गैस को बंद कर लिया था। अब हम गैस को ऑन कर लेंगे। जैसे आप इसे मैश कर लें उसके बाद इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, दो बारीक कटे हुए प्याज और ढेर सारे धनिया के पत्ते। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद इसे आपको धीमी आंच पर ही पकाना है। इस तरह से मैश करते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा भी नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैश कर लिया है और लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं तो गैस को बंद कर लेंगे। और ये बिना भुने बैंगन आलू का भरता बनकर तैयार है। और अब इसके अंदर हम लास्ट में डाल देंगे एक नींबू का रस। सच बता रही हूँ, नींबू का रस ज़रूर ऐड कीजिएगा, काफ़ी चटपटा स्वाद आता है। तैयार है सिर्फ और सिर्फ छः से सात मिनट में बनने वाला ये बिना भुने बैंगन आलू का भरता। रोटी पराठे के साथ एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी रेसिपी। आज के लिए बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank.